Hello students, snprofessionalclasses से मैं hemant gupta आज आपके लिए लेके आया हूँ आईसीटी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, cryptography is derived from the word Greek word, French, Latin या नन ऑफ दीज। तो स्टूडेंट्स क्रिप्टोग्राफी शब्द जो है ग्रीक भाषा से लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cryptography is the study of information. Cryptography किस प्रकार की जानकारी की स्टडी है? Hiding, verification, both the above या नन ऑफ दिस। क्रिप्टोग्राफी हमारे को बताना है क्रिप्टोग्राफी किस प्रकार की इंफॉर्मेशन की स्टडी है, हाइडिंग, वेरिफिकेशन या बोथ द अबव या नन ऑफ दिस। तो स्टूडेंट्स क्रिप्टोग्राफी जो जानकारी की स्टडी है वो किस प्रकार की जानकारी की स्टडी है, वो हाइडिंग और वेरिफिकेशन दोनों प्रकार की स्टडी की जानकारी, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an IP address is a, हमारे को बताना है आईपी एड्रेस क्या काम करता है, किस प्रकार का है। Option A binary number that uniquely identifies computer, एक बाइनरी नंबर है जो कि कंप्यूटर को एक यूनिक रूप में डिफाइन करता है, यानी कि एक, एक आईपी एड्रेस केवल एक ही प्रकार के कंप्यूटर को दिया जाता है, इसी प्रकार इसको आइडेंटिफाई करता है। या also identify other devices on TCP IP network, या साथ ही साथ टीसीपी आईपी नेटवर्क ट्रांस, यानी कि टीसीपी आईपी की फुल फॉर्म अक्सर एग्जामिनेशन में पूछी जाती है, तो इसकी जो फुल फॉर्म है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल। या टीसीपी आईपी नेटवर्क पर डिवाइस को आइडेंटिफाइड करता है, या दोनों है, या दोनों में से उपरोक्त दोनों में से कोई नहीं है। तो स्टूडेंट आईपी एड्रेस जो है एक बाइनरी नंबर में निर्धारित एक कंप्यूटर डिवाइस को जो कि एक यूनिक प्रकार का है, यानी कि हर एक कंप्यूटर के लिए अलग एक डिफरेंट आईपी एड्रेस है, उसको भी आइडेंटिफाई करता है। और साथ ही साथ टीसीपी आईपी नेटवर्क पर कोई भी डिवाइस है उसका एक आईपी एड्रेस होता है, उसको भी डिफाइन करता है, यानी कि option number C both above सही है, इसका आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following is not an internet browser. हमारे को इंटर पूछा है कि कौन सा इंटरनेट ब्राउजर नहीं है।
Netscape Navigator net web browser है, क्रोम इंटरनेट ब्राउज़र है, ओपेरा इंटरनेट ब्राउज़र है, लेकिन ड्रुपल इंटरनेट ब्राउज़र नहीं है। तो इसका आंसर सी है। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, World Wide Web was proposed by W W W किसके द्वारा बनाया गया था, किसके द्वारा प्रपाउंड किया गया था? इसको शॉर्ट में डब्ल्यू थ्री भी बोलते हैं। तो इसकी जो आविष्कार किया गया था वो टिम बर्नर्स ली द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्सर हम वेबसाइट के लास्ट में देखते हैं dot com, dot net, dot O R G, dot M I L, तो उससे संबंधित है डॉट नेट डोमेन किस पर्पस में यूज़ किया जाता है? एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के लिए? जी नहीं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के लिए जो यूज़ किया जाता है वो dot E D U educational के पर्पज से यूज़ किया जाता है। Interface infrastructure and service provider के लिए? जी हाँ, डॉट नेट इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्विस प्रोवाइडर के लिए प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इस नहीं है, केवल डॉट नेट जो डोमेन यूज किया जाता है वो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। Internet infrastructure and service providers के लिए डॉट नेट प्रयोग किया जाता है डोमेन। चलिए अब नेक्स्ट जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the term artificial intelligence was coined in 1955 by whom. तो एक तो क्वेश्चन बनता है ये डायरेक्ट, और एक इसी से दूसरा इनडायरेक्ट क्वेश्चन बनता है कि जो टर्म आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज़ किया गया था वो कब किया गया था? वो 1955 में किया गया था। और किसके द्वारा किया गया था? तो इसका आंसर है John McCarthy. Option number B इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। एच बी ए की फुल फॉर्म पूछी है, फुल फॉर्म भी अक्सर एग्जामिनेशन में पूछी जाती है। एच बी ए का फुल फॉर्म क्या है? तो स्टूडेंट्स एच बी ए की जो फुल फॉर्म है वो है host bus adapter. Option number A इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब होस्ट बस अडेप्टर ये किस पर्पज से यूज किया जाता है? ऑप्शन नंबर वो सॉरी क्वेश्चन नंबर 9 है, ये पूछ रहा है H B A is used in, ये कहाँ पर यूज किया जाता है? स्टोरेज एरिया नेटवर्क में, सॉफ्टवेयर बेस्ड नेटवर्क में, या दोनों में, दोनों प्रकार में, या नन ऑफ दीज। तो स्टूडेंट्स एच बी ए जो यूज़ किया जाता है वो स्टोरेज एरिया नेटवर्क में यूज़ किया जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है D M A, D M A की फुल फॉर्म क्या है? तो डी एम ए की फुल फॉर्म क्या है हमारे को बताना है। ऑप्शन है direct memory access, direct module access, direct memory access. तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, direct memory access. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है बायोस की फुल फॉर्म क्या है। बायोस अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जामिनेशन में पूछा गया है। तो बायोस की फुल फॉर्म है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है students, which among the following is correct. हमारे को नीचे मेमोरी दी हुई है और उनका कन्वर्जन दिया हुआ है, तो सही हमारे को पहचान के बताने का कौन सा सही है। तो ये इसका जो सही आंसर है वो एक के बी जो है एक हज़ार चौबीस बाइट्स के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है पीसीबी। पीसीबी की फुल फॉर्म क्या है? तो स्टूडेंट्स प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक या प्रिंटेड सर्किट बोर्ड या बोथ द अबव। तो स्टूडेंट पीसीबी की जो फुल फॉर्म है वो प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक भी है और प्रिंटेड सर्किट बोर्ड भी है, तो अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है most of the keyword keyboards use an argument of keys given the name. अधिकतर जो कीबोर्ड है उनमें जो की यानी कि बटन जो दिए हुए होते हैं वो किस अरेंजमेंट में दिए हुए होते हैं? तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है, QWERTY, Q W E R T Y, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following is father of C language. तो इसका <laughs> जो करेक्ट आंसर है ये है Dennis Ritchie, option number B इसका करेक्ट आंसर है। स्टूडेंट वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और यदि आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ भी जरूर शेयर कर दे ताकि वो भी इस वीडियो का बेनिफिट ले सके। तो ये थे हमारे आईसीटी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अन्य इंपॉर्टेंट वीडियो के लिंक और जो हमने क्विज, क्विज स्टार्ट की हुई है Paper 1 और पेपर 2 से संबंधित, उसके लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। आप वहां से जाके क्विज को भी अटेम्प्ट करें और अपनी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को एनालाइज कीजिए कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। Thank you again, thank you for watching, thank you students.